जहाँ उसके कलीग्स एक एक करके उनकी गर्लफ्रेंड के किस्से सुनाने लगते हैं। ब्लैक आदमी बताता है, मेरे पास एक ऐसी गर्लफ्रेंड है जिसको मैंने आज तक कभी खड़ा नहीं देखा। वो हमेशा बिस्तर पर पड़ी रहती है, टांगे खोलकर कि कोई भी आओ, कभी भी आओ और उसको रपट दो। फिर ये बोकी लवर बताता है कि उसने एक औरत के साथ कबड्डी खेली थी जिसकी बूबी का साइज़ बहुत बड़ा था और माँ कसम मज़े आ गए थे उसकी बूबी पीने में। फिर चीटी मानव बताता है, मैं और मेरी गर्लफ्रेंड जब लिपट लिपट कर किया करते थे तब ऐसा लगता था कि हम दो जिस्म एक जान है। हमारी आत्मा एक दूसरे में घुस जाती थी और हम दोनों एक हो जाते थे। जिस पर ब्लैक आदमी कहता है, भी इनके लैंड भीसड़ी के तू हमेशा दो जिसमें एक जान और आत्मा वाली बातें करके सारे मूड की माँ बहन एक कर देता है। तू साले क्या तांत्रिक वांत्रिक था क्या? पहले दो साल हो गए तेरे ब्रेकअप को और तू अभी भी वहीं अटका हुआ है। और चुटलिंग से कहता है, भाई तू अपनी कोई कहानी सुना जिससे चीटी मानव का गम दूर हो जाए। अब चुटलिंग जो वर्जिन था उन्हें झूठी झूठी कहानी सुनाने लगता है, कहता है, मेरा एक लड़की के साथ चक्कर था और वो हमेशा मेरा घोड़ा लेने के लिए बेताब रहती थी और हमेशा गंदी गंदी बातें करती थी। कहती थी,
मोहे अंग लगा दे रे, मोहे रंग लगा दे रे, मैं तो तेरी जोगनिया, मुझे चोग लगा दे रे।
तभी ब्लैक आदमी पूछता है, यार ये तो बता उसका फिगर कैसा था, जैसे कि उसकी चुच्ची के नीपल छोटे थे या बड़े थे, काले थे या गुलाबी थे, ढीले थे या टाइट थे? चुटलिंग कहता है, अरे यार वो जैसी भी थी बड़ी कमाल की थी, उसकी बूबी पकड़ने में बिल्कुल ऐसी थी जैसे रेत की भरी पन्नी हो।
ये फंस गया सीएम। इसे पार्टी की मीटिंग समझ के फंस गया।
जो सुनकर वो चौंक जाते हैं कि लड़कियों की बूबी रेत से भरी पन्नी जैसी कब से होने लग गई और उसे पूछते हैं, सच बताना तू वर्जिन है ना? वो शुरू में तो मना करता है और फिर कहता है हाँ मैं वर्जिन हूँ, पर मैंने दस साल की उम्र में बहुत सारी लड़कियों के साथ मज़े किए थे। बोकी लवर कहता है, मुझे पता था, साले तूने अब तक अपनी नली साफ़ नहीं की। ब्लैक आदमी कहता है, देख दोस्त, हम तेरा मज़ाक नहीं उड़ा रहे, पर हमें अब तेरे लिए कुछ करना पड़ेगा। अब से तेरा घोड़ा हमारा घोड़ा, हम तेरे लिए कहीं ना कहीं से बिल्ली मारने का जुगाड़ ज़रूर करेंगे। और बस यहीं से शुरू होता है असली खेल। अगले दिन वो अपनी जॉब पर जाता है, ये सोचकर कि वो साले बेवड़े अब तक उसकी वर्जिन होने वाली बात भूल चुके होंगे। लेकिन नहीं, ब्लैक आदमी ने वहाँ उसके लिए अश्लील वीडियो चला रखी थी और चिल्ला चिल्ला कर कह रहा था, भाई हम कहीं से भी तेरे लिए बिल्ली मारने का जुगाड़ ज़रूर करेंगे। जिस सबसे वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हो जाता है और स्टोर से बाहर भाग जाता है, जिसके पीछे पीछे चीटी मानव भी जाता है उसे समझाने के लिए। और उसे एक रेस्टोरेंट में ले जाता है, जहाँ उससे पूछता है कि तुम चालीस के हो गए हो, लेकिन आज तक ऐसा कुछ भी हुआ क्यों नहीं? चुटलिंग कहता है, जब मैं छोटा था तब मैंने कोशिश की थी, पर बात बनी नहीं। जिसके बाद मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ तो मुझे और भी ज़्यादा हिचकिचाहट होने लगी और फिर मैंने किसी की मारने का प्लान ड्रॉप ही कर दिया। चीटी मानव कहता है, मैं समझ गया तेरी बात, तुम हमारे साथ क्लब चलो, हम वहाँ खूब मस्ती करेंगे। चुटलिंग कहता है हाँ मैं ज़रूर चलूँगा, पर याद रखना मैं किसी की भी चिड़िया नहीं उड़ाऊँगा। जिसके बाद वो पैदल ही अपने घर की तरफ़ जाने लगता है, जहाँ उसका ध्यान अब सिर्फ़ अश्लील चीज़ों पर ही पड़ता है। जैसे कि उसे लड़कियों की सिर्फ़ बूबी ही दिखाई देती है, जिसमें उनकी बूबी देखते देखते वो एक लड़की से भी टकरा जाता है। तभी उसकी नज़र बगल में चल रही बस पर पड़ती है, जिस पर बड़ा सा मैन फोर्स का पोस्टर चिपका था। फिर वो छोटे कुत्ते को बड़ी कुतिया की लेते हुए देखता है, जो चीज़ें मानो उसको इशारे कर रही थी कि भाई तुझे अब चिड़िया ज़रूर मारनी चाहिए। रात के टाइम उसके कलीग्स उसे एक पार्टी में ले जाते हैं, जहाँ पर बहुत सारी लड़कियाँ थी। तभी लवगुरु बनकर ब्लैक आदमी बोलता है, देख मेरे भाई, तुझे जाकर एक ऐसी लड़की ढूंढनी है जो बिल्कुल टल्ली हो, यानी कि पूरी तरह से आउट हो, जो लड़खड़ा रही हो, उल्टी से भरी हो और उसके घुटने छिले हुए हो। अगर तूने आज एक ऐसी लड़की ढूंढ ली तो तेरी नली आज साफ़ हो ही जाएगी। वो कहता है, नहीं यार, मुझसे नहीं होगा, मैं ये सब करने के लिए नहीं आया हूँ।
ब्लैक आदमी कहता है, देख शेर को कैसे पता होता है कि हिरण पर जाकर झपट ले, वैसे ही आदमी की डीएनए में लिखा होता है कि टल्ली लड़की को पीछे से जकड़ ले, जिस काम के लिए वो शुरू में तो मना करता है और फिर जाकर एक टल्ली लड़की की तलाश शुरू करता है, जिसमें उसे ये बेवड़ी मिलती है जो बेहोश पड़ी है तो उसका काम नहीं बनता और अगले दिन वो फिर से अपनी जॉब पर होता है, जहां एक बर्बाद फुद्दी नाम की लड़की वीसीआर खरीदने आई थी और नहीं जानती थी कि उसे कौन सा वीसीआर खरीदना है। तो अपना चुटलिंग जो उसे देखकर उस पर फिदा हो गया था उसकी मदद करता है, कहता है तुम्हें ये वीसीआर नहीं खरीदना चाहिए क्योंकि वीसीआर की टेक्नोलॉजी ज्यादा से ज्यादा छह महीने और चलेगी, इसीलिए तुम्हें वीसीआर प्लस डीवीआर खरीदना चाहिए। जिसकी दी हुई सलाह से वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है तो उसे एक कार्ड पर अपना नंबर लिख कर दे देती है, जो कि काम करती है पास में ही खुले ईबे स्टोर में, जिसमें वो लोगों का पुराना सामान खरीदती है और उसे ऑनलाइन बेचती है। आगे वो ब्लैक आदमी को बताता है कि बर्बाद फुद्दी ने उसको अपना नंबर दिया है, जिस पर ब्लैक आदमी उसके लिए बहुत खुश हो जाता है और कहता है मैंने कहा था ना बात बन जाएगी, तू कोशिश करता रह, तो चल अब शाम को पार्टी करते हैं इसी खुशी में। जहां वो उन सभी से पूछता है ये बताओ कि मैं उसे कॉल कब करूं। वो पूछते हैं क्या तुम्हें वो पसंद है। चुटलिंग कहता है हाँ मुझे वो बहुत पसंद आई। बोकी लवर कहता है तब तो तुम उसे बिल्कुल भी कॉल मत करो, अगले ओलंपिक तक तो बिल्कुल भी नहीं। ब्लैक आदमी कहता है हाँ वो बिल्कुल सही कह रहा है, देख उसके खेत में फावड़ा चलाने से पहले अड़ोस पड़ोस के खेत में फावड़ा चलाना सीख, अंटियों पर लाइन मार और अपनी प्रैक्टिस कर, जब तक तू रणजी ट्रॉफी में दस बारह सेंचुरी ना मार ले तब तक टेस्ट मैच के बारे में सोचना भी मत। जिसके बाद वो सारे के सारे लव गुरु उसे थोड़ा सा इंसान बनाने के लिए उसकी वैक्सीन करवाने चाइनीज दुकान पर ले जाते हैं, जहां जब उसको बहुत ज्यादा पेन होता है तो वो आधे में ही वहां से निकल लेता है। अगले दिन वो बोकी लवर के साथ काम कर रहा होता है, जो उससे कहता है देख वो बुक स्टोर वाली लड़की, इसको अपने साथ कहीं घुमाने ले जा, तेरी प्रैक्टिस हो जाएगी। चुटलिंग कहता है पर यार मुझे तो बर्बाद फुद्दी ज्यादा पसंद है। वो कहता है देख भाई भीसड़ी के एक बीज बोने से काम नहीं चलेगा, तुझे बहुत सारे बीज बोने पड़ेंगे अगर तुझे मीठे मीठे टमाटर खाने हैं तो। लड़कियों को पटाना बिल्कुल आसान है, तू बस उनसे सवाल कर और बेवकूफ बनकर उनकी सारी बातें सुन, बाकी वो अपने आप पट जाएंगी। तो सामने खड़ी उस लड़की के पास जा और अपनी प्रैक्टिस कर। जिस बुक स्टोर वाली लड़की के पास जाकर वो बिल्कुल शांत खड़ा हो जाता है, जिस पर वो पूछती है तुम क्या ढूंढ रहे हो। वो कुत्ते पर कुत्ता फेंकते हुए पूछता है ऐसा क्या है जो मुझे ढूंढना चाहिए। जिस पर वो हंसकर कहती है हमारे पास यहाँ बहुत सारी किताबें हैं, तुम्हें किस टाइप की किताब पसंद है। वो फिर से कुत्ते के ऊपर कुत्ता फेंकता है और पूछता है तुम्हें कैसी पसंद है। वो कहती है ये तो मूड पर डिपेंड करता है। चुटलिंग फिर से कुत्ते के ऊपर कुत्ता फेंक देता है और पूछता है तुम्हारा क्या मूड कर रहा है इस वक्त। जो सुनकर वो समझ जाती है कि ये क्या बातें चल रही है और जोर जोर से हंसते हुए उसका नाम पूछती है, जिस पर चुटलिंग अपना नाम बताने की बजाय उल्टा उसी का नाम पूछ लेता है। वो कहती है अच्छा तो तुम मुझे पटाने की कोशिश कर रहे हो। वो कहता है नहीं, जब तक तुम पटना ना चाहो, और अपनी गींड भींच कर वहां से खिसक लेता है। बोकी लवर कहता है अरे यार तूने तो धरती गीली करके लठ ही गाड़ दिया। चुटलिंग पूछता है क्या मैं उसको कहीं घुमाने लेकर जाऊं। वो कहता है नहीं, तूने बीज बो दिया है, बस अब उसके पौधा बनने का इंतजार कर, फिर फसल काटना। उसी रात चीटी मानव अपनी अश्लील वीडियो की पेटी भरकर उसके घर पहुंचता है और कहता है इनको अपने पास रखो और इन्हें देखकर ये सीखो कि तुम्हें किस किस पोजीशन में कैसे कैसे करना है, ताकि लड़कियों को तुम नए खिलाड़ी ना लगो। चुटलिंग कहता है नहीं मेरे भाई भीसड़ी के, मुझे इन सब चीजों की कोई जरूरत नहीं है। चीटी मानव कहता है नहीं, तुम इसे अपने पास रखो जब तक तुम्हें मजदूरी करने के लिए कोई खेत ना मिल जाए, और जबरदस्ती अपनी अश्लील पेटी उसके घर छोड़कर निकल लेता है।
जो सारा टॉर्चर अब उससे और नहीं सहा जा रहा था तो वो अगले दिन बर्बाद फुद्दी से मिलने उसके ईबे स्टोर पहुँचता है, जो उसे देखते ही पहचान लेती है और कहती है, भड़वे बहुत दिनों बाद आया है, अब आ ही गया है तो शाम को चल कहीं घूमने चलते हैं। वो कहता है, ग्रेट, मैं ज़रूर चलना चाहूँगा। जहाँ शाम को वो दोनों एक साथ डिनर करते हैं और बर्बाद फुद्दी को उसका नेचर बहुत अच्छा लगता है तो वो उसे अपने घर ले जाती है, जहाँ वो दोनों अंदर बाहर करने की शुरुआत करने ही वाले थे कि तभी वहाँ बर्बाद फुद्दी की बेटी आ जाती है और अपनी मम्मी को नंगी हालत में देखकर गुस्से में कहती है, भी इनकी लोटी मम्मी खुद तो सारे दिन इधर उधर मुँह मारती रहती है और मुझसे बोलती है, ये सब करना गलत है। जो सब सुनकर चुटलिंग फटाफट अपने कपड़े उठाकर वहाँ से खिसक लेता है कि यार आज भी प्रोग्राम नहीं बना। जिसके बाद अगले दिन वो अपने काम पर होता है, जहाँ उसकी बॉस उससे कहती है, मैं तुम्हारी प्रॉब्लम के बारे में सोच रही थी। मैंने सुना है कि तुम अभी तक वर्जिन हो और अगर तुम चाहो तो मेरी गुफा के दरवाजे तुम्हारे लिए हमेशा खुले हैं। तुम जब भी चाहो अपना फावड़ा लेकर आ जाना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। वो कहता है, ठीक है, मैं ज़रूर सोचूँगा इस ऑफ़र के बारे में। आगे शाम होते ही वो फिर से बर्बाद फुद्दी के साथ डेट पर जाता है, जहाँ वो उससे माफ़ी मांगते हुए कहती है कि मुझे तुम्हें बता देना चाहिए था कि मेरे तीन बच्चे हैं, जिनमें से एक बच्चे को तो बच्चा भी हो चुका है। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि चुटलिंग ये सुनकर वहाँ से भाग जाएगा, पर ना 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 ना, उसको ये बात बिल्कुल भी बुरी नहीं लगती, क्योंकि वो बेचारा वर्जिन था तो उसे कोई भी चलेगी। बर्बाद फुद्दी कहती है, देखो, अगर तुम चाहो तो हम सब कुछ यहीं खत्म कर सकते हैं या फिर अपनी दोस्ती को ऐसे ही बरकरार रख सकते हैं, क्योंकि तुम एक अच्छे इंसान हो, इसलिए मैं सोच रही थी कि कुछ टाइम के लिए फ़िज़िकल वाले पार्ट को हम भूल जाते हैं। अब चुटलिंग जिसकी हमेशा किसी की लेने के नाम पर फटी रहती थी, वो कहता है हाँ ठीक है, हम तब तक सेक्स नहीं करेंगे जब तक अपनी बीस डेट कंप्लीट नहीं कर लेते। आगे वो घर पहुँचता है और बोकी लवर को फ़ोन करके बताता है कि वो आज फिर से फुद्दी लवर के साथ डेट पर गया था, जो उससे पूछता है, क्या तूने उसको बता दिया तू वर्जिन है? चुटलिंग कहता है, नहीं, मैंने अभी तक उसको नहीं बताया, पर हाँ उसने मुझे बताया कि उसके तीन बच्चे हैं, जिनमें से एक बच्चे को तो बच्चा भी हो चुका है। जो सुनकर बोकी लवर को खांसी आ जाती है, कहता है, यानी कि वो एक दादी है। तो दोस्तों, अब आप लोगों को समझ में आया कि मैंने उसका नाम बर्बाद फुद्दी क्यों रखा, क्योंकि नीचे सब कुछ बर्बाद हो चुका है, हवेली ढह चुकी है, अब कुछ नहीं बचा वहाँ देखने दिखाने को। बोकी लवर कहता है, पर यार वो बिल्कुल होट दादी है, ऐसी दादी तो मैंने कभी नहीं देखी, मेरी दादी तो बीन दे गेहूँ की बोरी जैसी दिखती थी। तू उस दादी को जाने मत देना, लपेट देना, चरमराते पलंग पर बिस्तर में लेकर घुस जाना बस। पहले उसकी बंजर भूमि को थोड़ा सा पानी देना, फिर तंबू गाड़ देना और ऐसे चढ़ जाना कि उस दादी को अपने जवानी के दिन याद आ जाए, तो डालना उसकी पुरानी हवेली को। जिसके बाद वो धीरे धीरे करके बर्बाद फुद्दी के साथ रोज डेट पर जाने लगता है और उन दोनों के बीच में नजदीकियाँ बढ़ने लगती है। और एक दिन वो उसे बताता है कि वो खुद का एक स्टीरियो स्टोर खोलने की सोच रहा है। बर्बाद फुद्दी कहती है, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है, तो तुमने अब तक खोला क्यों नहीं? वो कहता है, मेरे पास इतने पैसे नहीं है ना इसलिए। बर्बाद फुद्दी कहती है हाँ तुम्हारे पास बहुत सारे पैसे हैं, तुम्हारे घर पर जो तुम्हारे बचपन के टॉयज है ना वो उनकी ओरिजिनल पैकिंग में है, जिनका मार्केट प्राइस बहुत ज़्यादा है, एक एक गुड़िया की कीमत कम से कम पांच से सात हज़ार डॉलर है, जिनको बेचकर तुम आराम से एक या दो लाख डॉलर कमा लोगे, जिस काम में मैं तुम्हारी मदद करूँगी और तुमसे कमीशन भी नहीं लूँगी।
जो आइडिया चुटलिंग को बहुत पसंद आता है तो वो अपने सारे खिलौनों को बेचने के लिए उठाकर बर्बाद फुद्दी के घर पहुंचता है, जहां वो उससे पूछती है, तुम जानते हो आज की रात क्या है? वो कहता है, नहीं, मुझे ठीक से कुछ याद नहीं। बर्बाद फुद्दी कहती है, आज हमारी बीसवीं डेट है, मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ, मुझे तुमसे प्यार हो रहा है। और अपनी चिड़िया मरवाने के लिए उसके ऊपर चढ़ जाती है, लेकिन चुटलिंग अभी भी अपनी वर्जिनिटी लूज करने के लिए रेडी नहीं था। तो वो अपने नीचे गिरे हुए खिलौनों को उठाने लगता है, कहता है, हमें इनको ध्यान से रखना होगा, क्योंकि इनकी ओरिजिनल पैकिंग की वजह से ही इतनी कीमत है। जिस सबसे बर्बाद फुद्दी को गुस्सा आ जाता है, वो कहती है, मैं तुम पर मरी जा रही हूँ और तुझे भीसड़ी के इन खिलौनों की पड़ी है। वो कहता है, तुम हमेशा सिर्फ सेक्स की बातें ही क्यों करती रहती हो, तुम्हारे पास और कोई काम धंधा नहीं है क्या? बर्बाद फुद्दी पूछती है, तुम मेरे साथ सोना क्यों नहीं चाहते, इसलिए कि मेरी तीन बेटियां हैं और मैं कहीं तुम्हारे चेप ना हो जाऊं, इसलिए क्या? वो कहता है, नहीं, मुझे तुम्हारे दादी होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि तुम एक होट दादी हो। जो सुनकर बर्बाद फुद्दी को गुस्सा आ जाता है तो वो उसे अपने घर से भगा देती है कि भाग भी के भाग बैंड यहाँ से। अब अपने चुटलिंग को भी गुस्सा आ रहा था तो वो सीधा एक शराब खाने पहुंचता है और दबा कर पीता है। तभी वहां पर वही बुक स्टोर वाली लड़की आती है जिसके सवालों पर वो बार बार कुत्ते पर कुत्ता फेंके जा रहा था। अब उसका बोया हुआ बीज पौधा बन चुका था तो अब फसल काटने की बारी थी, जिसमें वो लड़की उसे अपने घर ले जाती है। लेकिन अपना चुटलिंग वहां भी हक देता है, जबकि साले को सब कुछ थाली में सजा सजाया मिल रहा था। अब वो बुक स्टोर वाली लड़की की खुली किताब नहीं पढ़ पाता तो वापस अपने घर पहुंचता है, जहां उसको मनाने के लिए बर्बाद फुद्दी उसके घर पर पहले से मौजूद थी और उसने अब तक चीटी मानव की दी हुई अश्लील वीडियोस देख ली थी। तो उससे पूछती है, ये सब क्या है, मस्त माहौल, मस्त मोहल्ला, मस्त माहौल में जीने दे। वो कहता है, ये सब मेरा नहीं है, ये डीवीडी चीटी मानव की है और मैंने अब तक इनको देखा भी नहीं है। जिस सब का वो गलत ही मतलब निकाल लेती है कि वो उसकी लेना भी नहीं चाहता और अब झूठ भी बोल रहा है कि ये अश्लील वीडियो उसकी नहीं है। तो पूछती है, तुम करना क्या चाहते हो, कहीं तुम मेरा मर्डर तो नहीं करना चाहते? वो कहता है, नहीं, मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। जिस पर मारना नहीं चाहता वाली बात सुनकर वो समझ जाती है कि ये कोई खूनी है और अपनी गींड दबाकर वहां से भागने लगती है। चुटलिंग उसका अपनी साइकिल से पीछा करता है, लेकिन बर्बाद फुद्दी नहीं रुकती और एक जगह जाकर चुटलिंग बिलबोर्ड से टकराकर वहीं सड़क के बीच में ढेर हो जाता है। अब वो घोचू ठीक है कि नहीं ये देखने के लिए बर्बाद फुद्दी दौड़ती हुई उसके पास आती है, जहां वो सीधा एक ही झटके में उसे बता देता है कि मैं वर्जिन हूँ। जो सुनकर एक बार तो वो चौंक जाती है और पूछती है, तो क्या सारा मामला यही था, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हारा तागा अभी तक टूटा नहीं है? बीवली गींड वर्जिन होना कोई बुरी बात थोड़ी ही है। साला अब जाकर समझ में आया है कि तू मेरी लेना क्यों नहीं चाहता था। जिसके बाद वो दोनों किस करते हैं और कुछ दिनों बाद शादी कर लेते हैं उन्हीं पैसों से जो उन्होंने गुड्डा गुड़िया बेचकर कमाए थे, जो रकम लगभग पांच लाख डॉलर थी। अब शादी हो गई थी तो सुहागरात पक्की थी, जिसमें उसका अंदर घुसते ही टपक जाता है। पर चलो जो भी हो, आखिरकार उस गधे की वर्जिनिटी लूज तो हुई। जिसके साथ ही ये कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है और हमें इस कहानी से लंड भी सीखने को नहीं।